नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको SBI virtual debit card को generate करना और activate करना बताऊंगा। दोस्तों, अब आपका सवाल हो सकता है, हमारे पास तो पहले से ही फिजिकल डेबिट कार्ड है, तो हमें virtual debit card की क्या ज़रूरत। आपका सवाल बिल्कुल सही है, लेकिन कभी ना कभी आपको virtual debit card की ज़रूरत पड़ सकती है। उदाहरण के लिए, आपके कार्ड की वैलिडिटी समाप्त हो गई है या आपका कार्ड गुम गया है और आपको ऑनलाइन शॉपिंग करनी है, तो आप virtual debit card से डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों तरह की शॉपिंग कर सकते हैं। वर्चुअल कार्ड आप online generate कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपके पास sbi की इंटरनेट बैंकिंग होना चाहिए। वर्चुअल कार्ड generate करने के लिए ब्राउज़र में sbi की वेबसाइट online S B I dot S B I को ओपन करें। वेबसाइट ओपन होने के बाद पर्सनल बैंकिंग में लॉगिन बटन पर क्लिक करें। कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करें। अब यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा एंटर करके लॉगिन बटन पर क्लिक करें। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी रिसीव हुआ है, एंटर करके सबमिट बटन पर क्लिक करें। लॉगिन करने के बाद ई सर्विसेज टैब पर क्लिक करें। इस स्क्रीन पर आपको कई ऑप्शन शो होंगे। आपको डेबिट कार्ड सर्विसेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन शो होंगे। आपको सेकंड ऑप्शन वर्चुअल कार्ड पर क्लिक करना है। इस स्क्रीन पर भी आपको दो ऑप्शन शो होंगे, रिक्वेस्ट virtual debit card और view manage virtual debit card. आपको first option request virtual debit card पर क्लिक करना है। इस स्क्रीन पर आपको नाम टाइप करना है, नेटवर्क टाइप सेलेक्ट करना है, टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करके प्रोसीड बटन पर क्लिक करें। अब आपको कंफर्म बटन पर क्लिक करना है। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी रिसीव हुआ है, एंटर करके कंफर्म बटन पर क्लिक करें। आप देख सकते हैं हमारा SBI virtual debit card successfully generate हो गया है। कार्ड को activate करने के लिए एक्टिवेट नाउ पर क्लिक करें। अब हमारा कार्ड activate भी हो गया है। कार्ड को मैनेज करने के लिए मैनेज कार्ड पर क्लिक करें। अब second option manage virtual debit card पर क्लिक करें। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करें। ओटीपी एंटर करके कंफर्म बटन पर क्लिक करें।
इस स्क्रीन पर आपको कार्ड शो होगा। सीवीवी नंबर और कार्ड नंबर देखने के लिए स्लाइड बटन पर क्लिक करें। आप मैनेज कार्ड पर क्लिक करके कार्ड की लिमिट कम कर सकते हैं। हमने कार्ड को एक्टिवेट पहले ही कर लिया है, इसलिए अब एक्टिवेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कार्ड को क्लोज़ करना चाहते हैं तो आप थर्ड ऑप्शन का यूज़ करके कार्ड को क्लोज़ भी कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।